नमस्कार, तो एक बार फिर हाजिर हूं मैं आपके सामने लेकर Mera Gaon Mera Desh है का यूपी एडिशन। हम uttar pradesh की हर विधानसभा की नब्ज को टटोल रहे हैं, जनता का मूड जान रहे हैं, विधायक ने क्या काम किया और क्या नहीं किया इसको जानने समझने की कोशिश कर रहे हैं और ऑडियो विजुअल के माध्यम से आपके सामने परोस रहे हैं। यह डिजिटल तरीका है निरीक्षण करने का, विधायक के काम का, सरकार के काम का निरीक्षण करने का एक डिजिटल तरीका जिसके जरिए हम आप तक हर बात को रख रहे हैं। ऐसे में आज हम बात करेंगे हाथरस विधानसभा की, पश्चिमी uttar pradesh के हाथरस की। तो आज सदर क्या कुछ कहता है, क्या कुछ समेटे हुए है, इस पर चर्चा करेंगे, इस पर बातचीत करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनावों में यहां पर टक्कर थी बीजेपी बनाम बीएसपी। बासठ फीसदी मतदान हुए और जीत दर्ज की हरिशंकर माहौर ने। हरिशंकर माहौर ने यहां पर बंपर वोटों के साथ जीत दर्ज की और रनर अप रहे बृजमोहन राही साहब। बृजमोहन राही साहब बीएसपी के कैंडिडेट थे जो कि दो हज़ार सत्रह में शिकस्त का उनको सामना करना पड़ा। उससे पहले के कुछ आपको चुनावों के नतीजे बताता हूं। इससे पहले दो हज़ार बारह में जब चुनाव हुए तो यहां से गेंदालाल चौधरी बीएसपी से कैंडिडेट थे जिन्होंने जीत दर्ज की। और दो हज़ार बारह से दो हज़ार सात की बात करूं तो दो हज़ार सात में जीत दर्ज की रामवीर उपाध्याय ने, ये भी बीएसपी के ही कैंडिडेट थे। तो दर्शकों, दरअसल हाथरस विधानसभा जो है यहां पर बीएसपी बनाम बीजेपी की हमेशा बात होती रही है। तो क्या इस बार भी बीएसपी ही कड़ी टक्कर देने के मूड में है? क्योंकि तमाम वो नेता जो यहां पर अच्छी पैठ रखते हैं, जमीनी नेता कहे जाते हैं, वोटर्स के बीच बहुत बढ़िया तालमेल है, सब बहुजन समाज पार्टी से आते हैं। ऐसे में आपको यहां के बड़े नेताओं की बात बताता हूं। सबसे बड़े नेता हरिशंकर माहौर साहब वर्तमान विधायक हैं। दलितों और सवर्णों के बीच इनकी मजबूत पकड़ है, इनकी मजबूत पैठ बताई जाती है। साथ ही साथ जिला भाजपा संगठन में भी इनकी मजबूत पैठ है। दूसरे बड़े नेता हैं बृजमोहन राही साहब, इनकी दलित वोटरों के बीच अच्छी पकड़ है, साथ ही साथ जमीनी नेता बताए जाते हैं। तीसरा बड़ा नाम है गेंदालाल चौधरी साहब। गेंदालाल चौधरी साहब, इनको टिकट नहीं मिला था दो हज़ार बारह में, तो दो हज़ार सत्रह में इनको टिकट नहीं मिला, तो दो हज़ार सत्रह में इनको टिकट ना देकर बृजमोहन राही साहब को टिकट दिया गया। इसको लेकर ये आर एल डी में चले गए और आर एल डी से चुनाव लड़ा। हालांकि दो हज़ार बीस में वापसी की है इन्होंने, अब ये फिर बसपा में है और इस बार बसपा की तरफ से मजबूत दावेदारी भी पेश कर रहे हैं। एक और बड़ा नाम रामवीर उपाध्याय। रामवीर उपाध्याय तीन बार विधायक लगातार, मायावती शासन में कैबिनेट मंत्री भी रहे हैं, लेकिन आजकल लोगों का कहना है, ऐसी गुफ्तगू है, ऐसी बातें हैं कि अब रामवीर उपाध्याय साहब का मन भाजपा में ज्यादा लगने लगा है। इनके परिवार के काफी लोग जो हैं वो भाजपा में जा चुके हैं। हालांकि विधायिका को बचाए रखने के लिए इन्होंने अभी तक भाजपा का ऑफिशियल रूप से दामन है नहीं थामा है, लेकिन लोग ऐसा कहते हैं कि ये भाजपा के साथ है। गले में इनके साफा रहता है जिस पर जय श्री राम लिखा हुआ है, जो ये संकेत देता है कि अब ये भाजपाई हो चुके हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि हाथरस विधानसभा के दरअसल प्रमुख मुद्दे क्या है। सबसे प्रमुख मुद्दा तो यही है कि बीजेपी विधायक जिस गांव से आते हैं, साशनी वो क्षेत्र लगता है, वहां की सड़कों का बुरा हाल है और गांव का विकास के नाम पर कुछ भी नहीं हुआ। साथ ही साथ लोगों का कहना है कि बीते पांच साल से विधायक क्षेत्र में नहीं आए, उन्होंने क्षेत्र का दौरा नहीं किया, क्षेत्र में भ्रमण नहीं किया, लोगों की समस्याओं को जानने की कोशिश नहीं की। ये प्रमुख मुद्दों में से एक है। लेकिन जो मुद्दे बदस्तूर जारी है, साल दर साल, टर्म दर साल टर्म और इसके साथ ही कार्यकाल दर कार्यकाल, जो मुद्दे अभी तक बदस्तूर जारी हैं वो मुद्दे हैं, अहम मुद्दे हैं, ध्यान से सुनिएगा। मुद्दा है उद्योग धंधा। हाथरस उद्योग नगरी मानी जाती थी, लेकिन अब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से धीरे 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 जितने उद्योग धंधे थे वो सब बंद होते चले गए। इसके बाद दूसरा प्रमुख मुद्दा है वो है खारा पानी। खारा पानी एक प्रमुख समस्या है। हाथरस के अंदर आने वाले कई ग्रामीण अंचलों में आज भी खारे पानी की समस्या बरकरार है। इसको लेकर किसी विधायक ने कोई काम अमूलचूल कोई सुधार करने की कोशिश नहीं की। तीसरी चीज है वो है स्वास्थ्य। स्वास्थ्य को लेकर भी काफी पिछड़ा है हाथरस, स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को लेकर भी काफी पिछड़ा हुआ है। साथ ही साथ विधायक क्या कुछ कहते हैं, तो विधायक कहते हैं कि दो हज़ार सत्रह से पहले जो गुंडई देखने को मिलती थी उस गुंडई पर लगाम लगाई है, काबू पाया है बीजेपी की सरकार ने। और साथ ही साथ हाथरस विधानसभा में बीजेपी बीजेपी से विधायक हरिशंकर माहौर साहब ने गुंडागर्दी को कम किया है, ऐसा उनका दावा है, ऐसा उनका वादा है। लेकिन उससे पहले आपको माहौल में ढालने के लिए हाथरस की कुछ तस्वीरें दिखाता हूं। हाथरस की तस्वीरें देखिए और देखिए कि कैसा दिखता है हाथरस। तो तस्वीरों से ही आप आकलन कर सकते हैं कि हाथरस की जो हकीकत है वो क्या कुछ है। यूं तो तस्वीर सब कुछ बयां नहीं करती, तस्वीर मुंह से नहीं बोल सकती, तस्वीरों के लफ्ज नहीं होते, लेकिन तस्वीरें बहुत कुछ समेटे होती है खुद के अंदर। तो ये तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर चल रही हैं जो बता रही हैं कि हाथरस में विकास की हकीकत क्या है। विकास का क्या हाथरस में जन्म हुआ भी है या अभी तक हाथरस में विकास का जन्म ही नहीं हुआ, ये एक बड़ा सवाल हो सकता है। तो हाथरस की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, सड़क क्या कहती है ये आप देखिए, साथ ही साथ निर्माणाधीन जो जगह है वो क्या कुछ कहती है, गंदगी क्या कुछ कहती है, हर चीज को देखिए, समझिए और साथ ही साथ हाथरस को लेकर एक माहौल में आइए कि आप हाथरस की आज जब बात कर रहे हैं तो हाथरस आखिर दिखता कैसा है।
प्रदेश का यूपी एडिशन खास कार्यक्रम आप देख रहे हैं, जहां पर आज हम हाथरस विधानसभा को टटोलने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में आपको जो भी चुनावी गणित है वो समझा दिया है, वोटर्स की संख्या के बारे में बता दिया है, कौन मजबूत दावेदारी पेश कर रहा है इसके बारे में भी आपको तमाम जानकारियां दे दी हैं। लेकिन इस कार्यक्रम की जो अहम संरचना है कि आम वोटर क्या कहता है, इसको जानेंगे, आम वोटर्स को जोड़ेंगे हम। तो ठीक है, फोन पे हमको जानकारी मिल रही है कि फोन पर आम वोटर जुड़ा है, आम वोटर रैंडम दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, इनसे जानेंगे समझेंगे कि हाथरस का आखिर माहौल क्या कुछ कहता है। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका, नाम बताइएगा। नमस्कार, क्या आपको मेरी आवाज मिल पा रही है? नमस्कार, क्या आपको मेरी आवाज मिल पा रही है?
जी, आपकी बात कट जाती है बार बार।
जी ठीक है, नाम बताइएगा पहले अपना। चलिए एक बार फिर जोड़ने की कोशिश करेंगे, ऑडियो को फिक्स करेंगे, जो भी समस्या है उसका समाधान करेंगे। लेकिन उससे पहले जो समस्या का समाधान दरअसल हाथरस में होना था वो समाधान अभी तक नजर नहीं आता। तस्वीरें बहुत कुछ बयां करती हैं, तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ समेटे हुए होती हैं। कई दफा हम ना भी बोले लेकिन तस्वीरें बहुत कुछ बोल जाती हैं। तो हाथरस विधानसभा की ये बोलती तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। ये तस्वीरें खुद बोल रही हैं और चीख चीख कर बता रही हैं कि विकास आखिर दिखता कैसा है। जिस विकास की बात होती है वो विकास यहाँ क्यों दम तोड़ जाता है। सड़कों की तबीयत की बात करें तो सड़कों की तबीयत यहाँ काफी नासाज है, सड़कों की तबीयत यहाँ खासी खराब है। लेकिन क्या तबीयत इंसानों की ठीक है तो उसको लेकर भी बताया जाता है कि स्वास्थ्य व्यवस्थाएं भी धड़ाम हैं, दम तोड़ रही हैं। साथ ही साथ ग्रामीण अंचलों में जो खारा पानी की समस्या है उसको भी अभी तक ठीक नहीं किया जा सका है। लोगों को शुद्ध पानी पीने की भी व्यवस्था जो है, जो मूल सुविधाओं में से एक है, वो भी नहीं मिल पा रही है। आज भी ग्रामीण अंचलों में ग्रामीण खारा पानी पीने को मजबूर हैं। तो ये प्रमुख समस्याओं में से एक है। लेकिन एक और जो हमारे जमीनी सर्वे से एक चीज निकलकर सामने आई है, जो हमारे संवाददाता द्वारा हमको बताया गया, वो ये है कि वर्तमान विधायक हरिशंकर माहौर साहब क्षेत्र की जनता से दरअसल कम मिलते और जुलते हैं। हालांकि चुनाव अब सर पर हैं तो अभी तो जनता के बीच आना जाना लगा ही होगा, लेकिन बीते पांच सालों में आना जाना थोड़ा कम रहा। इसको लेकर हम आम वोटर्स से जानेंगे कि आखिर वो क्या कुछ कहते हैं।
तो ऐसे में दीपेश हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए, हमारे सहयोगी दीपेश हैं, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। दीपेश, बहुत बहुत स्वागत है आपका Mera Gaon Mera Desh है में।
जी धन्यवाद कावेंद्र जी।
दीपेश जी, सबसे पहले तो थोड़ा सा ये समझाइएगा कि इस विधानसभा में बीते पांच सालों में विधायक जी ने दो हज़ार सत्रह से पहले जब चुनाव हुए थे तब यहां पर जो वादे और जो दावे किए गए थे, क्या वो इस विधानसभा की जनता को मिले? क्या वो दावे पूरे हुए? क्या उन वादों पर विधायक जी खरे उतरे?
जी कावेंद्र, मैं आपको बता दूं कि विधायक जी का जो कहना है वो बिल्कुल, जो चुनावी माहौल आता है तो विधायक जो चुनाव मांगने आते हैं वोटर्स के पास, तो वहां लोगों का कहना होता है कि हम आपकी सारी मांगे पूरी करेंगे, लेकिन जब वो विधायक बन जाते हैं तो उसके बाद उन लोगों से मिलने ही नहीं जाते, उनके पास ही नहीं पहुंचते हैं। लोगों की बहुत सारी समस्याएं, विधायक दिखते नहीं है, सांसद जो हाथरस के नहीं हो पाते हैं।
ठीक है दीपेश, कुछ लोगों से बातचीत करिएगा और जानने की समझने की कोशिश करिएगा कि आखिर हाथरस का माहौल क्या कहता है, आम वोटर क्या कुछ कह रहे हैं, बातचीत करिएगा जरा कुछ आम लोगों से।
जी हेलो जी, मैं आपको बता दूं कि आम वोटर्सों का जो कहना है वो ये है कि एक तरफ विधायक जी हैं, भाजपा का नारा तो लगाते हैं सबका साथ सबका विकास, लेकिन कोई भी कार्य ऐसा अभी तक उन्होंने नहीं किया। अगर हम हाथरस विधानसभा की बात करें तो देखने को मिलता है कि अगर हाथरस से इधर उधर हम जाते हैं तो वहां सड़कों को देखकर ऐसा महसूस होता है कि यहाँ कभी ये विधानसभा में है ही नहीं, ये किसी गांव का रोड है, शहर में आता ही नहीं है।
हम्म हम्म
यहाँ विधायक जब निकलते हैं तो वो इसी रोड पर होकर निकल जाते हैं, पता ही नहीं लगता इसका।
हम्म क्या आपके आसपास कुछ आम लोग हैं जिनसे बात करी जा सकती है? हम बात करके माहौल समझने की कोशिश करिएगा थोड़ा दीपेश।
जी हमारे साथ में कुछ लोग हैं, मैं उनसे बात करूंगा, जानेंगे उनसे कि क्या सारी समस्याएं हैं, क्या उनके साथ में उनके गांव में जो हाथरस विधानसभा में आता है क्या कुछ होता है उनके यहाँ, ये भी एक जानना बहुत जरूरी है। तो मेरे साथ में कुछ लोग हैं, मैं इनसे बात करूंगा।
हम्म
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम लकी शर्मा है।
लकी जी, जो सदर विधायक हैं आपके यहाँ के, उन्होंने कितना विकास किया, क्या कुछ रहा है हाथरस विधानसभा में?
देखिए, विधायक जी जो हैं, जब से इलेक्शन जीते हैं उसके बाद अपने क्षेत्र में दिखते ही नहीं है, कहीं पे भी मुलाकात ही तक नहीं हो पाती, विकास तो बहुत दूर की बात है।
तो विधायक जी अगर आपके पास नहीं आते तो अब की बार आपका मन क्या कहता है? दो हज़ार बाईस का चुनाव है, अब लगातार विधायक या उनके प्रतिनिधि लगातार गांव में आते हैं, शहर में घूमते हैं, क्या कुछ कहना होगा इसमें?
हमारा मन तो कहता है परिवर्तन होना चाहिए। अब देखते हैं जनता का वो किस करवट बैठता है।
तो जैसा कि आपने देखा कि लोगों का जो कहना है वो है कि परिवर्तन होना चाहिए, लोगों की मांग है कि परिवर्तन होना चाहिए। सरकार ने वादे बहुत किए, विधायकों ने वादे बहुत किए, लेकिन कार्य कुछ भी नहीं किया गया है।
ऐसे में दीपेश ये भी जानने की कोशिश करिएगा कि स्वास्थ्य शिक्षा के पैमाने पर लोग क्या कुछ कह रहे हैं, क्या स्वास्थ्य और शिक्षा को लेकर विधानसभा में काम हुआ या नहीं हुआ?
जी
स्वास्थ्य और शिक्षा को लेकर लोगों का क्या कुछ कहना है?
कावेंद्र जी, आवाज कट रही है आपकी।
क्या स्वास्थ्य और शिक्षा को लेकर विधानसभा में काम किया गया या नहीं किया गया? लोगों का क्या कुछ कहना है?
जी, अगर स्वास्थ्य विभाग की हम बात करें तो स्वास्थ्य विभाग में बड़ी लापरवाही देखने को मिलती है, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग में अभी तक आ, बहुत सारी चीजें हैं जो आ, मरीज आते हैं लेकिन उन्हें पूरी सुविधा नहीं मिल पाती है। और यहाँ से रेफर अगर
दीपेश जी, लोगों से जानने की कोशिश करिएगा, लोग क्या कह रहे हैं इसको लेकर, लोग क्या कह रहे हैं?
जी मैं जानूंगा, हाथरस में जिला अस्पताल है, विधायक आते नहीं है, यहाँ के लोगों को क्या समस्या होती है अस्पताल में? अगर आप आए हैं, अभी आप अस्पताल में हैं, क्या समस्या है? कुछ
देखिए, हाथरस का जो जिला अस्पताल है वो एक रेफर सेंटर की तरह काम करता है।
तेज बोलो।
यहाँ पर अगर छोटी सी भी एक्सीडेंट होता है, उसमें छोटी सी भी चोट किसी को लगती है तो तुरंत उसको अलीगढ़ या आगरा हायर मेडिकल कॉलेज में रेफर कर दिया जाता है। इसके अतिरिक्त यहाँ डॉक्टरों की भयंकर कमी है। पच्चीस डॉक्टर की एवज में सिर्फ आठ डॉक्टर हैं। अब आप जान सकते हैं कि कोरोना की तीसरी लहर आने वाली है, ऐसे में डॉक्टरों की कमी के चलते स्वास्थ्य विभाग कैसे इनसे जूझ पाएगा, कैसे कोरोना को हरा पाएगा।
तो जैसा आपने देखा कि इन्होंने बताया कि यहाँ डॉक्टरों की बहुत सारी लापरवाही भी आती है सामने और डॉक्टर बहुत कम भी दिखाई देते हैं। और अगर बात इमरजेंसी की करें तो इमरजेंसी में जो है वो और केवल रेफर सेंटर है। अगर मरीज ज्यादा गंभीर दिखता है तो तुरंत उसे अलीगढ़ या आगरा के लिए रेफर कर दिया जाता है।
ठीक है, आज भी मतलब बाहर जाना पड़ता है। ठीक है दीपेश, हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हमें तमाम जानकारियां देता रहिएगा और लोगों से भी बातचीत करिएगा।
जी।
लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि एक आम दर्शक, एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है, नाम बताइएगा अपना। जी, मेरी आवाज़ आपको मिल पा रही है? चलिए कोई नहीं, ऑडियो फिक्स करेंगे, ऑडियो फिक्स करेंगे और ऑडियो फिक्स करने के बाद एक बार फिर वापस कॉलर्स पर आएंगे। लेकिन उससे पहले दीपेश हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। दीपेश, एक और जो मुद्दा है वो ये है कि उद्योग धंधे, हाथरस उद्योग नगरी के नाम से उद्योग धंधों के लिए जाना जाता था, लेकिन धीरे धीरे उद्योग यहां पर दम तोड़ते जा रहे हैं।
हम्म।
इसको लेकर किसी ने कोई काम नहीं किया, ऐसा कहा जा रहा है। क्या है जमीनी हकीकत?
जी, जमीनी हकीकत अगर हम आपको बताएं कि हाथरस में ट्रांसपोर्ट की जो व्यवस्था है वो बिल्कुल ही चूर है। यहाँ कोई भी ट्रांसपोर्ट का बड़ा जगह नहीं दी गई है सरकार की तरफ से कह लें, या हाथरस में कोई भी, पहले यहाँ बहुत सारी फैक्ट्रियां थी जो यहाँ से बाहर जाने का कार्य कर रही हैं।
हम्म
क्यों कर रही हैं? क्योंकि यहाँ ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था नहीं आ पा रही है बिल्कुल भी।
हम्म विधायक जी ने इसके लिए कुछ किया? विधायक जी ने कोई काम करवाया इसकी तरफ?
जी, विधायक जी का तो हम आपको बता दें कि वो जब दिखते ही नहीं है तो वो काम क्या कराएंगे, किसके साथ रहेंगे वो। ये तो सब कहने के ऊपर है, कागजों में काम करा जाते हैं लेकिन लोगों को दिखते नहीं है। ट्रांसपोर्टर जो हाथरस के हैं वो बहुत ही ज्यादा नाराज दिखते हैं इसी समस्या को लेकर, क्योंकि हाथरस से बड़ी बड़ी शहरों में अब माल को भेजा जाता है, लेकिन उन्हें हर बार यही समस्या आती है सामने कि किस तरीके से माल को लाएं और यहाँ से बनाकर शहरों में भेजा जाए।
ठीक है, और खारे पानी की भी समस्या ग्रामीण अंचलों में आज भी बदस्तूर जारी है। ये हम काफ़ी समय से सुनते आ रहे हैं कि हाथरस के जो ग्रामीण इलाके हैं, जो ग्रामीण अंचल हैं, वहाँ खारा पानी पीने के लिए लोग मजबूर हैं। क्या कुछ सुधार हुआ?
जी, अगर बात खारे पानी की की जाए तो खारा पानी के लिए सरकार लगातार वैसे काम तो कर रही है, लगातार पाइपलाइनें डाली जा रही हैं, लेकिन अभी अभी कहते हैं कि खारे पानी की जो पूरी व्यवस्था है वो तमाम की पहले की तरह ही बनी हुई है, कोई सुधार नहीं आ पाया उसमें अभी तक।
हम्म ठीक है दीपेश, कुछ लोगों के पास जाइएगा, आप कुछ लोगों से बातचीत करने की कोशिश करिएगा। तब तक हम एक कॉलर को ले लेते हैं। कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं। अब नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार।
नमस्कार, नाम बताइएगा अपना।
जी मेरा नाम अंशुमन है।
ठीक है, आप विधानसभा हाथरस में रहते हैं, हाथरस को लेकर आप क्या माहौल समझ रहे हैं, क्या देख रहे हैं, किसकी तरफ हवा बह रही है, क्या कहती है सियासी हवा?
जी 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 जैसे मैं आपको बता दूं कि अभी जो भाई ने बात बताई जिला अस्पताल की जो बात चल रही थी, जिला अस्पताल की बिल्कुल उन्होंने बिल्कुल सही बात बताई कि जिला अस्पताल में वैसे तो सौ सैया का यहाँ पे जिला अस्पताल में वार्ड बना दिया गया है और अस्पताल बना दिया गया है, लेकिन यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई सुविधा नहीं है। यहाँ एक तरीके से देखा जाए तो हाथरस जिला अस्पताल को रेफर सेंटर ही बनाया गया है।
हम्म
अगर कोई कटा फटा या जरा भी टूटा आ जाता है तो उसे तत्काल यहाँ से पैंतीस किलोमीटर दूर अलीगढ़ या आगरा रेफर कर दिया जाता है।
हम्म
तो सबसे बड़ी जो यहाँ समस्या है वो जिला अस्पताल की है। हवा की अगर बात करें तो समस्या तो हाथरस में है, लेकिन हवा जो बह रही है वो भाजपा की तरफ ही बह रही है। लोग गालियां भाजपा को देते हैं, बात करते हैं, लेकिन बात करते हैं भाजपा की, क्योंकि उनको ये जो हम लोगों को लगता है तो कुल मिला के यही है कि प्रदेश में इस समय पिछले पांच साल में दंगे नहीं हुए और दंगों के कारण ही हम लोग ये चाहते हैं कि दोबारा भाजपा आए। और हमारे हमारे हिसाब से योगी आदित्यनाथ की जो सरकार है वो बहुत अच्छी सरकार है, क्योंकि इन्होंने दंगों पर रोक लगा रखा है, बलवे पर रोक रखा रखा है, चोरी डकैती जो अपराध है वो कम हो गए हैं।
हम्म मतलब आप प्रदेश सरकार के काम को बेहतर मानते हैं या फिर स्थानीय विधायक जी ने भी बेहतर काम किए हैं?
तो नहीं, देखिए स्थानीय विधायक की तो हम ज्यादा नहीं कह सकते, स्थानीय विधायक ने तो ज्यादा विशेष काम नहीं किए हैं, क्योंकि शहर में अगर देखा जाए तो विधायक के द्वारा कोई काम नहीं हुए। उससे ज्यादा तो कहीं नगर पालिका अध्यक्ष चेयरमैन है यहाँ की, उन्होंने विकास कार्य करवा दिए।
हम्म
विधायक स्तर से कोई काम नहीं हुए, सांसद स्तर से यहाँ कोई काम नहीं हुए, लेकिन प्रदेश सरकार के जो काम है वो हाथरस में दिखाई दे रहे हैं। प्रदेश स्तर से यहाँ काम हुए या नगर पालिका स्तर से काम हुए हैं। जी
मतलब विधायक जी ने अपनी तरफ से कोई एफर्ट्स नहीं डाले हैं।
विधायक जी का कोई सदर विधायक का कोई यहाँ पे काम नहीं है, ना कोई विकास का सदर विधायक का दिखाई देता है। सदर विधायक विधायक देखा जाए तो हम जनता के बीच में दिखाई ही नहीं देते हैं। जी
मतलब योगी जी के नाम पर वोट पड़ेगा।
बिल्कुल, जो अगर यहाँ पे जो वोट पड़ेगा, जो भाजपा को वोट मिलेगा वो या तो योगी जी के नाम पर पड़ेगा या मोदी जी के नाम पर पड़ेगा।
चलिए, बड़ी दिलचस्प बात आपने कही, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। वापस दीपेश के पास चलेंगे। दीपेश, अभी एक दर्शक हमारे साथ जुड़े थे, उनका ये कहना था कि योगी जी के नाम पर वोट पड़ेंगे। दीपेश के पास लौटेंगे वापस, लेकिन उससे पहले ये तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार इसलिए चल रही हैं ताकि आप देख सकें कि विधायक की बात किस कदर सच है, किस कदर झूठ है, क्या सच क्या जुमला। इसको लेकर ये तस्वीरें काफ़ी कुछ जवाब खुद दे रही हैं। ऐसे में वापस दीपेश के पास चलेंगे। दीपेश, अभी एक दर्शक हमारे साथ जुड़े थे, उन्होंने हमको बताया कि योगी जी के नाम पर वोट पड़ जाएगा। स्थानीय विधायक ने हालांकि कोई काम नहीं किया है, लेकिन योगी जी के नाम पर वोट पड़ेगा।
जी
कुछ लोग आपके साथ होंगे, उनसे बातचीत कीजिएगा कि क्या योगी जी के नाम पर वोट पड़ जाएगा अगर स्थानीय विधायक से नाराजगी है फिर भी।
जी जी मैं आपको बता दूं कि अभी यहाँ जो जिस जगह पर मैं खड़ा हूं वहाँ आम लोगों की अगर हम बात करें तो बहुत लोग कम हैं।
हम्म
तो उन लोगों से जो, जो है हमारे पास में उन्हीं से हम लगातार बात कर रहे हैं, लगातार उनसे हम पूछ रहे हैं कि क्या कुछ है, योगी के नाम पर वोट मिलेगा या मोदी जी के नाम पर वोट मिलेगा, ये एक जनता ही बता सकती है।
हम्म हम्म हाँ ठीक है, उन्हीं से उन्हीं से उन्हीं से उन्हीं से ठीक है, हाँ उन्हीं से उन्हीं से बात करने की कोशिश करिएगा।
वही सहयोगी हमारे साथ। जी, क्या योगी जी के नाम पर वोट मिलेगा अब की बार सरकार को?
देखिए, अब वो ट्रेंड पुराना हो चुका है, अब वो कहा नहीं जा सकता कि किसी की लहर में इस बार जनता जीत, कोई भी पार्टी जीत सकती है। इस बार हो सकता है कि काम को देख करके वोट मिले। इस बार सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा किसान मुद्दा।
हम्म
किसानों ने जो विरोध प्रदर्शन किया, एक साल से ज्यादा विरोध प्रदर्शन चला, लेकिन सरकार नहीं मानी। आखिरकार किसानों के सामने सरकार को झुकना पड़ा। लेकिन किसान अभी तक भूले नहीं है कि उनके साथ क्या-क्या हुआ था।
हम्म
हो सकता है कि इस बार किसान वोट की चोट से जवाब दें।
मतलब किसान आंदोलन का जो असर है वो हाथरस में भी देखने को मिलेगा, ये कहना चाह रहे हैं।
अब देखते हैं क्या होता है।
किसान किसान आंदोलन का जो असर है वो हाथरस में मिलेगा देखने को?
देखिए, किसान तो सब जगह पे है, चाहे हाथरस हो, अलीगढ़ हो, मथुरा हो या बागपत हो या मुजफ्फरनगर हो, किसान तो किसान है, छोटा हो बड़ा हो वो अलग बात है।
हम्म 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 हम्म
अब देखते हैं किसान के मूड में क्या है।
हम्म चलिए ठीक है, किसान के मूड को भापेंगे। आप दीपेश लगातार हमारे साथ बने रहिएगा, एक कॉलर और हमारे साथ जुड़ गए, उनसे बातचीत कर लेते हैं। जी नमस्कार, अपना नाम बताइएगा।
उमेश कुमार।
जी थोड़ा सा मैं पीसा से कहूंगा कि ऑडियो को फिक्स करिएगा, थोड़ा सा अप करिएगा।
Kindly raise the volume please.
Hello.
या हेलो, नमस्कार, बताइएगा, नाम बताइएगा अपना।
हाँ जी सर। सर होमेश कुमार नाम है मेरा।
राजेश कुमार जी, ठीक है। राजेश जी, क्या कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
होमेश होमेश कुमार।
माहौल क्या है, स्थिति क्या है?
वहाँ पर ये है कि आ, हमारा यहाँ कैलोरी से लेकर और जलेसर के लिए एक डेढ़ सौ मीटर का रोड है, जिसे लेकर पाँच साल बीजेपी सरकार को होगी, आज तक कोई भी बीजेपी सरकार और विधायक और सांसद उस रोड पर जाग नहीं आई। रोड की स्थिति ये है कि काफी गड्ढे हो चुके हैं।
हम्म हम्म
जो रोड वहाँ पाँच मिनट का रास्ता किसी काम को जाने का है, वहाँ डेढ़ डेढ़ घंटा लग जाता है किसी काम में पहुंचने के लिए,
हम्म
और आज तक उस रोड की मरम्मत नहीं हुई। uttar pradesh सरकार के दावे है कि गड्ढा मुक्त सड़क, वहाँ अभी तक गड्ढा मुक्त सड़क नहीं हुई है।
अच्छा, बाकी स्वास्थ्य, शिक्षा, बेरोजगारी, इन मुद्दों पर क्या कहना है? क्या हुआ है विधानसभा में काम?
हमारे यहाँ विधानसभा में आप देखा जाए कि विधानसभा में हमारे यहाँ कोई भी काम नहीं हुआ है, कोई भी विकास का धरती से जुड़े जुड़े हुए कोई विकास नहीं हुआ। कि आप चाहे आप शिक्षा पे ले लीजिए, चाहे आप विकास पे ले लीजिए, चाहे आप बेरोजगारी पे ले लीजिए, कोई भी हमारे यहाँ ऐसी कोई फैक्ट्री नहीं खुली है जिससे कि नए युवाओं को रोजगार दिया जाए।
ठीक है, कोई विकास नहीं हुआ, कोई काम नहीं हुआ, कोई फैक्ट्री नहीं खुली, कोई रोजगारों रोजगार के लिए भी कुछ नहीं किया गया।
बात उठाते हैं
ऐसे में क्या यहां से बीजेपी का अगर टिकट किसी अन्य आदमी को मिलता है, किसी अन्य व्यक्ति को मिलता है और वो मैदान में आते हैं, तो क्या जीत सुनिश्चित की जा सकती है बीजेपी की?
जैसे देखिए सर, बीजेपी को वो वोट मिल रहा है, वो मिल रहा है योगी जी के और मोदी जी के ऊपर।
ओके हम्म
यहाँ के स्थायी लोगों के उसको वोट नहीं मिल रहा है।
हम्म
बात करें टक्कर, हमारे यहाँ दो की टक्कर है, सपा की और बीजेपी की जोरदार टक्कर रहेगी।
हम्म सपा और बीजेपी की टक्कर है, लेकिन बीते हमने जो कार्यकाल देखे हैं उस पर बसपा का बड़ा दमखम रहा है और जो बड़े चेहरे हैं दरअसल हाथरस विधानसभा से, मैं बात करूं बृजमोहन राही जी की बात करूं, गेंदालाल चौधरी साहब की बात करूं, रामवीर उपाध्याय साहब, हालांकि वो अब थोड़ा बीजेपी की ओर रुख कर रहे हैं, लेकिन बृजमोहन राही, गेंदालाल चौधरी ये बीएसपी में है, अभी बड़े चेहरे हैं।
नहीं, बृजमोहन भाई राही सपा में चले गए क्योंकि वो आज वो सपा के चेहरे हैं। गेंदालाल चौधरी आज बसपा में है, रामवीर उपाध्याय निर्दलीय हैं। अभी रामवीर उपाध्याय जी किस हाँ
अच्छा, बृजमोहन राही साहब सपा बृजमोहन राही साहब सपा में चले गए हैं,
जी
ठीक है। तो मतलब अब जो लड़ाई है, जो कांटे की टक्कर है, वो बीजेपी वर्सेस समाजवादी पार्टी है।
सपा में है, क्योंकि कुछ लोग इस बात को कहते हैं कि जो विकास कार्य हुए हैं वो सपा की सरकार में ही हुए थे। जैसे कि आप मान के चलिए कि रोड है हमारे अभी पांच साल में, या आपके हमारे दो विधायक हैं विधानसभा में, वीरेंद्र सिंह राणा और हाथरस सदर से हरिशंकर माहौर विधायक हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी मुहैया कराने के लिए।
अभी तो ये।
वापस दीपेश के पास चलेंगे, हमारे संवाददाता हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। दीपेश, जो विपक्ष है वो लगातार आरोप लगा रहा है कि अव्यवस्थाओं का यहां बोलबाला है, कुछ भी व्यवस्थित नहीं है। कहा जा रहा है कोरोना काल पर जिस तरीके से स्वास्थ्य सुविधाएं, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं धड़ाम हुई, जिस तरीके से उनका दम टूट गया, अव्यवस्था ही अव्यवस्था है।
काजू बादाम मटर पालक।
कहा जा रहा है कि विधायक जी कोविड काल में बाहर ही नहीं लौटे जब दूसरी लहर में इतने लोगों की जान चली गई, ऑक्सीजन की व्यवस्था की कमी देखने को मिली, सब कुछ अस्त व्यस्त था, लेकिन प्रशासन की तरफ से और विधायक जी की तरफ से आम लोगों के लिए कुछ किया नहीं गया, अव्यवस्थाओं का बोलबाला दिखा।
जी बिल्कुल, जो कहना है लोगों का वो एक तरफ से साफ कहना है कि सदर विधायक की कह लो या हाथरस के सांसद जी की कह लो, ये लोगों के बीच में कभी आते ही नहीं है।
हम्म हम्म
इन्हें दिल्ली, इन्हें कॉल अगर जनता करती है या हम लोग कभी फोन करते हैं तो ये दिल्ली या लखनऊ ही बताते हैं। हाथरस अगर इनके आवास पर मिलने को जाए तो वहाँ इनके जो गेटमैन होते हैं वो कह देते हैं विधायक जी है ही नहीं।
हम्म
आखिर जनता से नहीं मिलते, आम लोगों से नहीं मिलते, तो आखिर किससे मिलेंगे ये विधायक और सांसद?
बिल्कुल, और बहुत पॉइंटेड सवाल, आखिरी पड़ाव है, क्लाइमेक्स सीन आने वाला है प्रोग्राम का, लेकिन उससे पहले एक आखिरी सवाल के साथ इस कार्यक्रम को खत्म करेंगे। हाथरस में एक साल पहले एक दलित बेटी को रात के ढाई बजे उसकी लाश को जला दिया गया। यह मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा बना यूपी की सियासत का। इसको लेकर क्या हाथरस में आज भी सियासी माहौल है, क्या आज भी सियासी मौसम गर्म है उस घटना को लेकर?
जी जी मैं आपको बता दूं कि जो बिटिया के साथ बूलगढ़ी में जो घटना हुई थी और रात में जो बिटिया को जलाया गया था, उसको लेकर प्रशासन बिल्कुल मुस्तैदी से काम कर रहा है।
हम्म
और वहां अगर बात करें हम आ, परिवार की, परिवार को अगर वो आ, दी गई है सुरक्षा जो दी गई है वो लगातार दी गई है, राशन उनको मिल रहा है और अब जो हलचल थी वो बिल्कुल बंद है।
हम्म
और उसकी कल ही के दिन तारीख पड़ी थी, तीन लोगों की गवाही हुई थी उसमें, और अगली जो तारीख है वो बीस तारीख की पड़ी है।
हम्म तो क्या लगता है कि अब जो मामला है, जो दलित बेटी की जो लाश को जलाया गया था, उस मामले को अब तूल नहीं दिया जा रहा है, अब वो मामला शांत है?
जी अभी तक तो ऐसा कोई मामला हाथरस में सामने नहीं आया है, ना ही कोई राजनेता इस मुद्दे को उठाता है।
हम्म
अभी अगर बात करें चुनावी माहौल है, चुनाव आएगा, चुनाव के दौर पे नेता जो है वो अपने अपने मुहैये से इस बात को उठाएंगे, लेकिन अब आने वाले समय में पता लगेगा कि आखिर होगा क्या।
हम्म ठीक है, आने वाला समय बताएगा कि आखिर होगा क्या। बहुत बहुत शुक्रिया दीपेश हमारे साथ जुड़ने के लिए। हाथरस के आज हम बात कर रहे थे, हाथरस में क्या कुछ होगा, कौन से नेता का तारा बुलंद होगा, किस नेता का सितारा चमचमाएगा, ये तो तभी पता चलेगा जब मतपेटियों के द्वार खुलेंगे। मतपेटियों के द्वार खुलेंगे, नेताओं की किस्मत खुलेगी। जैसे दो हज़ार सत्रह में हरिशंकर माहौर को यहां से मौका मिला था, क्या एक बार फिर वो रिपीट करने जा रहे हैं या फिर टिकट कटने जा रहा है, बीजेपी से कोई और लड़ेगा, या फिर बसपा जैसा पहले अपना दमखम रखती थी दमखम दिखा पाएगी, या फिर जैसा कि अभी अभी जानकारी मिली कि बृजमोहन राही साहब जो बसपा के कद्दावर नेता थे अब वो सपा में आ गए हैं, दल बदल लिया है उन्होंने, तो क्या यहां सपा मजबूत होकर निकलने वाली है? लड़ाई और टक्कर कांटे की होने वाली है, ऐसा निकलकर सामने आ रहा है। और इस बार लड़ाई जो बताई जा रही है वो दरअसल बसपा बनाम सपा या बसपा बनाम भाजपा नहीं बल्कि सपा बनाम भाजपा नजर आ रही है। तो क्या कुछ होगा ये तो आने वाला समय ही बताएगा, तारीखें बयां करेंगी, लेकिन उससे पहले टिकट किसको मिलेगा ये भी मौसम बड़ा गुलाबी होगा, क्योंकि इसके बाद काफी सियासी उलटफेर होते हैं, दल बदल होते हैं, निर्दलीय भी होते हैं, सब कुछ पता लगेगा जैसे जैसे समय बीतता जाएगा। लेकिन हाथरस विधानसभा का माहौल क्या है इसको जानने समझने की कोशिश कर रहे थे। मेरे गांव मेरे देश के इस कार्यक्रम में शहर से लेकर गांव तक जो समस्याएं व्याप्त हैं उनके समाधान की स्थिति क्या है क्या नहीं है, इसको लेकर बात कर रहे थे। क्या जो विधायक जी द्वारा वादे किए गए क्या वो जुमला साबित हुए या फिर हकीकत के मकान भी बनते नजर आए? फिलहाल के लिए इतना ही, कल एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी। शुक्रिया।